अस्सलाम वालेकुम students, welcome to the fourth lecture of discrete structures. और जो हमारा चैप्टर है वो मैथमेटिकल रीजनिंग का है। आज इसके अंदर हम देखेंगे कि प्रेडिकेट क्या चीज़ होती है। तो स्टार्ट करते हैं अपना लेक्चर। तो यहाँ पे देखें तीन स्टेटमेंट्स लिखी हुई हैं, x greater than three, x is equal to y plus three, x plus y is equal to z। तो हमने फर्स्ट लेक्चर के अंदर डेफिनेशन पढ़ी थी प्रोपोजिशंस की। इन तीन स्टेटमेंट्स को देख के क्या हम कह सकते हैं कि ये प्रोपोजिशन है या प्रोपोजिशन नहीं है। प्रोपोजिशन की डेफिनेशन ये थी कि कोई भी ऐसे स्टेटमेंट जिसका आंसर ट्रू में या फॉल्स में आ रहा हो और एट द सेम टाइम वो स्टेटमेंट ट्रू भी नहीं हो सकती, फॉल्स भी नहीं हो सकती, उसको हम प्रोपोजिशन कहते हैं। तो फर्स्ट स्टेटमेंट अगर हम देखें x ग्रेटर देन थ्री, तो इसके अंदर हमें x की वैल्यू नहीं पता। तो अगर x की वैल्यू फोर हो तो ये स्टेटमेंट ट्रू हो सकती है, अगर x की वैल्यू टू हो तो ये स्टेटमेंट फॉल्स हो सकती है। मतलब ये ऐसे स्टेटमेंट है जो एक ही वक्त के अंदर ट्रू या फॉल्स हो सकती है। या अगर हमें x की वैल्यू बिल्कुल नहीं पता तो हम इस स्टेटमेंट के बारे में कुछ नहीं कह सकते कि ये ट्रू है या फॉल्स है। इसी तरीके से जो स्टेटमेंट नंबर टू है इसके अंदर भी हमें x और y की वैल्यू का नहीं पता। Same case statement number three के अंदर है कि इसके अंदर हमें x, y और z की वैल्यूज़ का नहीं पता। तो जब तक हमें x, y, z की वैल्यूज़ का नहीं पता तब तक हम ये नहीं बता सकते कि ये स्टेटमेंट्स ट्रू हैं या फॉल्स हैं। मतलब जो ये स्टेटमेंट्स हैं ये तब तक प्रोपोजिशंस नहीं कहलाएंगे जब तक हमें x, y, z की एग्जैक्ट वैल्यू का नहीं पता होगा। These statements are neither true nor false when the values of the variable are not specified. In this lecture, we will discuss the ways that propositions can be produced from such statements. तो ये जो ऐसे स्टेटमेंट्स हैं जो कि ना तो ट्रू हैं ना ही फॉल्स हैं, इन्हें हम अब मेथड देखेंगे कि किस तरीके से हम प्रोपोजिशन के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं कि इसकी वैल्यूज ट्रू या फॉल्स हो जाए। तो जो फर्स्ट स्टेटमेंट थी उसे अगर कंसीडर किया जाए x is greater than three, तो इस स्टेटमेंट के अंदर दो पार्ट्स हैं। The first part the variable x, जो फर्स्ट हिस्सा है वो x कहलाएगा जो कि एक वेरिएबल है, इसको हम सब्जेक्ट भी कहते हैं। And the second part predicate is greater than three, तो जो ये सेकंड लिखा हुआ है इज ग्रेटर देन थ्री, ये इसका सेकंड हिस्सा है। इस सेकंड हिस्से को प्रेडिकेट कहा जाता है और जो ये हिस्सा है ये रेफर करता है जो भी सब्जेक्ट है उसकी प्रॉपर्टी की तरफ।
We can denote the statement x is greater than 3 by p of x, where p denote the predicate is greater than 3 and x is the variable. The statement p of x is also said to be the value of the propositional function p at x. तो ये जो स्टेटमेंट है x is greater than 3, इसे हम एक फंक्शन के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। जिस तरीके से मैथ के अंदर डिफरेंट फंक्शंस होते हैं, for example f of x is equal to x square plus two x plus three is equal to zero, तो ये एक फंक्शन है और इस फंक्शन के अंदर जो वेरिएबल इस्तेमाल किया जा रहा है वो x का है, तो इसलिए इस फंक्शन को हम कहते हैं f of x। इस तरीके से ये जो स्टेटमेंट है इसे जब हम प्रेडिकेट में कन्वर्ट करेंगे तो ये भी एक किस्म के फंक्शन में कन्वर्ट हो जाएगी। तो चूंकि हम इसे प्रेडिकेट में कन्वर्ट कर रहे हैं तो प्रेडिकेट पी से स्टार्ट होता है, तो इस वजह से यहाँ पे हम कह देंगे कि पी ऑफ एक्स है। ज़रूरी नहीं है कि हम पी ऑफ एक्स लिखें, हम क्यू ऑफ एक्स भी लिख सकते हैं, हम are of x भी लिख सकते हैं। तो जो डिफरेंट अल्फ़ाबेट्स हैं वो हम इसकी जगह पे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें जो x है उसकी जगह पे जब हम कोई वैल्यू पुट करेंगे तो हमारे पास उसके कॉरेस्पॉन्डिंग आंसर आ जाएगा। तो नेक्स्ट स्लाइड हम देखते हैं, उसके ऊपर जो एग्जांपल है वो यही है, इसी स्टेटमेंट के रिलेटेड है कि x ग्रेटर देन 3 है। Let p of x denote the statement x greater than 3. What are the truth values of p of 4 and p of 2? तो इसके अंदर अब हमने बताना है कि p of 4 और p of 2 की जो ट्रुथ वैल्यूज हैं वो क्या होंगी। तो पहले p of 4 देखें। We obtain the statement p of 4 by setting x is equal to 4. P of 4 का मतलब यही होगा कि जो भी x है उसकी जगह पे हमने 4 पुट कर देना। तो जब x की जगह पे यहाँ पे हम 4 पुट कर देंगे तो ये हो जाएगा 4 ग्रेटर देन 3। तो ये स्टेटमेंट अब एक ट्रू स्टेटमेंट है। जबकि इसी तरह p of 2 को जब हमने एवेलुएट करना है तो x की जगह पे हम 2 पुट कर देंगे तो ये स्टेटमेंट बन जाएगी 2 ग्रेटर देन 3। तो ये स्टेटमेंट एक फॉल्स स्टेटमेंट है। तो जो ऐसे स्टेटमेंट थी जिसका हमें कुछ भी नहीं पता था, जिसके बारे में हम कोई भी अपनी राय नहीं दे सकते थे कि ये स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स है, उसे जब हम प्रेडिकेट में कन्वर्ट करते हैं और प्रेडिकेट के अंदर कन्वर्ट करने के बाद उसके हम डिफरेंट वैल्यूज पुट करते हैं एक्स की, तो हम इस स्टेटमेंट को बता सकते हैं कि ये ट्रू है या फॉल्स है। इसका मतलब ये है कि ये जो एक स्टेटमेंट है ये अब कन्वर्ट हो चुकी है प्रोपोजिशन के अंदर और इसकी फिर कोई ना कोई ट्रुथ वैल्यू होगी ट्रू या फॉल्स के केस में। तो अब इस तरीके से ये एक नेक्स्ट स्टेटमेंट है x is equal to y plus three. तो इससे पहले हम प्रेडिकेट के अंदर कन्वर्ट करेंगे। तो जब हम प्रेडिकेट में कन्वर्ट करेंगे इसके अंदर चूंकि दो वेरिएबल इस्तेमाल हो रहे हैं तो जो इसका प्रेडिकेट होगा p भी लगाया जा सकता है और q भी लगाया जा सकता है, जिस तरीके से पहले मैंने बताया था। तो यहाँ पे होगा q of x y, क्योंकि दो वेरिएबल इसके अंदर इस्तेमाल हो रहे हैं तो यहाँ पे x कॉमा y होगा। तो अब x और y की डिफरेंट वैल्यूज हम पुट करेंगे, उसके ऊपर इस स्टेटमेंट को हम चेक करेंगे कि क्या ये ट्रू है या फॉल्स है। तो इस स्टेटमेंट को यहाँ पे हमने चेक करना है q one comma two के लिए and q three comma zero के लिए। तो इसके अंदर जो 1 है ये पुट किया जाएगा x की जगह पे और जो 2 है ये पुट किया जाएगा y की जगह पे। तो इसको हम चेक करते हैं।
Q of x y है x is equal to y plus three. जब हमने वन और टू की वैल्यूज इसके अंदर पुट की हैं तो x की जगह पे वन आ गया is equal to two plus three, तो डेफिनेटली ये स्टेटमेंट फॉल्स है। Two plus three is equal to five होता है, जबकि यहाँ पे वन लिखा हुआ है तो इसकी जो ट्रूथ वैल्यू है वो फॉल्स आ जाएगी। इस तरीके से जब हम पुट करते हैं एक्स और वाई की जगह पे थ्री कॉमा ज़ीरो तो ये स्टेटमेंट हो जाएगी three is equal to zero plus three, जो कि एक ट्रू स्टेटमेंट है। तो कोई भी अगर दो वेरिएबल हमारे पास आ गए हैं स्टेटमेंट के अंदर तो उसे हम इस तरीके से एवेलुएट कर सकते हैं। जो नेक्स्ट एग्जांपल है उसके अंदर हमारे पास तीन वेरिएबल्स हैं, x is equal to y plus z। तो इसको जब हम प्रेडिकेट में कन्वर्ट करेंगे तो हमारे पास p, q, r कोई भी हम यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे r को इस्तेमाल किया गया है r, x, y, z, मतलब हमारे पास तीन वेरिएबल थे तो हमने जब इसे प्रेडिकेट में कन्वर्ट किया तो वो तीनों वेरिएबल हमने यहाँ पे लिख दिए। अब इसकी हम डिफरेंट वैल्यूज पुट कर सकते हैं और उसके साथ हम चेक कर सकते हैं क्या ये स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स है। तो पहले हम चेक कर लेंगे three comma two comma one के लिए और उसके बाद फिर हम चेक करेंगे three comma zero comma two. तो वो यहाँ पे चेक की गई है, जो फर्स्ट स्टेटमेंट है वो फिर ट्रू बनती है और जो सेकंड स्टेटमेंट है वो फॉल्स बनती है। तो इस तरीके से अगर हमारे पास कोई ऐसा फंक्शन है जिसके अंदर डिफरेंट वेरिएबल इस्तेमाल किए गए हैं, उसे हम प्रेडिकेट के अंदर कन्वर्ट करके और डिफरेंट वैल्यूज उसके अंदर इनपुट करके हम चेक कर सकते हैं क्या ये स्टेटमेंट ट्रू है और या फॉल्स है, और इस तरीके से वो जो स्टेटमेंट है वो फिर प्रोपोजिशन के अंदर कन्वर्ट हो जाएगी। आज के लेक्चर में यहाँ तक ही है। अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक अल्लाह हाफिज़।